हेल्डन इफेक्ट जिसको शॉर्ट मैंने एची लिखा है यह एक फिजियोलोजिकल फेनोमेनन है यह भी यही बताता है कि ऑक्सीजन हेमोगलोबीन से किस तेजी से बाइंड होता है या किस तेजी से बिसोसियेट होता है इसी को बताने के ला जो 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 जोन स्कॉट हैल्डन ने यह फेनोमेनन दिया था इसलिए इसको हैल्डन इफेक्ट करते हैं oxygenation of हेमोगलोबीन displaces CO2 from हेमोगलोबीन और बलाट which increases removal of CO2 this property is called हेल्डन इफेक्ट मतलब यह हुआ कि हेमोगलोबीन से दोनों बाइन करता है CO2 भी बाइन करता है O2 भी बाइन करता है तर एक हेमोगलोबीन से नहीं करता है दोनों अलग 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 करता है एक बात दूसरी बात कि दो लेवल हुआ एक लंग्स हुआ और एक टिशू हुआ तिशू लेवल पे लंग्स लेवल पे इस हेमोगलोबीन से दोनों बाइन क करता है यह है अगर कऊ पेँकर रहा हुए ऊपस्फ वह यह सिंपील वाम सचयो अगर भाइं कर जाुए अगर का कंसंटेशन बहें राट फर फ़र यह करेगा यह गटेगा यह अगर कंसंटेशन बहें गर यह güटे तो वही चीज को यह डेखंगा आ CO2 from blood, any hemoglobin से displace कर रहा है, which increases removal of CO2, this property is called held an effect, oxygenated blood low affinity for CO2, जिसमें oxygen जादे होगा, तो उसना CO2 के affinity, CO2 से bind करने की affinity कम हो जाएगा, इसी को हम दुसरे language में भी कह सकते हैं, the ability of hemoglobin to carry increased amount of CO2 in impure blood, than pure blood, बात बही आ गई, तो कि in pure blood में CO2 जादे होता है, pure blood में oxygen जादे होता है, oxygen जब जादे होगा, तो CO2 को displace करेगा, और जब CO2 जादे होगा, तो oxygen को displace करेगा, एं high concentration of CO2 facilitates dissociation of oxy hemoglobin, जब CO2 का concentration बढ़ेगा, तो यह जो oxy hemoglobin है, यह तूट करके oxygen देगा, जिससे graph जो है, वो right shift करेगा, facilitates release of O2 at tissue and uptake at lung, जैसा कि मैंने यहाँ पर कहा, कि दो level है, lungs पे, lungs के पास, partial pressure of oxygen जादे होता है, तो इसलिए binding जादे होती है, और dissociation of CO2 होता है, tissue level पर oxygen, CO2 का concentration जादे होता है, इसलिए oxygen release होता है, CO2 bind करता है, वही बात है वहाँ पर, और यह है, दूजरा है root effect, इसको R, W, T, यह भी root ने दिया था, इसलिए इसका नाम root effect है, यह भी वही चीज है, यह भी hemoglobin और oxygen के बीच में, ही relation को बताता है, बस इन्होंने का, इन्क्रीज़ प्रोटोन और CO2, लोर हमोगलोबीन oxygen binding and carrying capacity, जाहिर सी बात है, जो hellen effect में है, वही यहाँ पर भी है, और only affinity to oxygen is reduced, और यह बोर effect से इसलिए different है, क्योंकि यहाँ पर सिर्फ oxygen से related बात हैं होए, CO2 से related बात हैं, नहीं है, और यह fish hemoglobin में पाया जाता है, root effect. बोर effect, बहुत ही important है, exemption point of view से, Christian Bohr, 1904, oxygen binding affinity of hemoglobin is inversely related to both, acidity, concentration of salt. बोर ने कहा, कि जो hemoglobin oxygen से combine करेगा, यह acidity का inversely related है, concentration of CO2 का inversely related, मतब acidity अगर बहेगा, तो binding capacity of oxygen with hemoglobin, यह hemoglobin with oxygen घटेगा, उसी तरीके से concentration of CO2 में भी है, जिसको मैंने एक short में इस तरह से देखाने की कोशिश किया है, increased CO2 यह pH को lower कर देगा, जब pH lower हो जाएगा, तो oxygen release होगा, यानि hemoglobin से, oxy hemoglobin से oxygen release होगा, जिसकी वज़़से, ODC, यानि oxygen dissociation curve जो है, वो right के तरफ shift होगा, just इसका opposite, CO2 concentration decrease किया, तो pH increase किया, तो hemoglobin जादे से oxygen से bind करेगा, तो ODC left के तरफ shift होगा, इस सब छोटा छोटा है, लेकिन बहुत ही important है, redemption point of pH से, ऑली में जादे से, यानि के तरफ shift होगा, कि नादे से अअगा है, अच्छों जादे से, यानि भूब है, वोगा गूवगा है, लेकिन होगा है, पाली में झाली जादे से शावण, झाल झाल